हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका इंग्लिश एडवांटेज यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड्स, इस वीडियो क्लास में मैं डिस्कस करूंगा कुछ बेस्ट parajumble tricks, और ये लॉजिकल रीजनिंग की tricks हैं। इन tricks से यदि parajumble के क्वेश्चन को आप करते हैं तो विद इन सेकेंड्स आप एक्यूरेसी के साथ इन क्वेश्चंस को आप कर पाएंगे। देखिए, parajumble के जो क्वेश्चंस हैं ये सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, चाहे बैंक po हो, बैंक clerk हो, ssc हो या दूसरे दूसरे कोई भी इंश्योरेंस के कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हो। ssc में ये PQRS की फॉर्म में पूछा जाता है parajumble ट्रिक जो है। तो parajumble के क्वेश्चंस को कैसे करना है, मैं कुछ लॉजिकल रीजनिंग tricks मैं आपको इस वीडियो क्लास में बताऊंगा। और इन tricks को यदि आप अप्लाई करते हैं, सक्सेसफुली यदि आप अप्लाई करते हैं, तो बहुत ही कम टाइम में पूरी एक्यूरेसी के साथ किसी भी तरह के PQRS या parajumble क्वेश्चन को आप सॉल्व कर पाएंगे। ये थोड़ा सा टफ तो होता है, डेफिनेटली टफ होता है, लेकिन स्कोरिंग भी ये बहुत ज़्यादा होता है। यानी यदि इसको आप पूरा सही कर देते हैं तो फाइव या टेन मार्क्स आपको इसमें मिल जाते हैं। अब देखिए, एक ये बैंकिंग का parajumble मैंने लिया है। इस तरह का जो क्वेश्चन है ये बैंक po में, clerk में, मेंस में पूछा जा सकता है। तो parajumble के क्वेश्चन को कैसे करना है, देखिए ज़्यादातर केसेस में parajumble के जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो टेक्निकल हो सकते हैं, पर्टिकुलरली बैंकिंग एग्जाम्स में। तो आपको इनकी लैंग्वेज को समझने की कोशिश नहीं करना है, आपको केवल लॉजिकल रीजनिंग tricks को अप्लाई करना है। स्टूडेंट्स क्या करते हैं कि वो पैरा को समझने की कोशिश करते हैं कि उसका मीनिंग क्या निकल रहा है, तो उसमें बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। आपको केवल और केवल लॉजिकल रीजनिंग को अप्लाई करना है और इससे इससे आप बहुत जल्दी से आप इसको कर सकते हैं और एक्यूरेसी के साथ कर सकते हैं। अब देखिए, parajumble क्या है कि जम्बल्ड पैराग्राफ है, ठीक है। एक जो सीक्वेंस में जो पैराग्राफ होता है उसके जो सेंटेंसेस होते हैं उसको जम्बल्ड अप यानी मिक्स कर दिया जाता है। अब इसमें सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको टाइटल सेंटेंस या फर्स्ट सेंटेंस निकालना है। और फर्स्ट सेंटेंस निकालने के लिए आपको ऐसे सेंटेंसेस को अलग करना है जो फर्स्ट सेंटेंस नहीं हो सकते। ये सबसे पहले आपको ये ध्यान रखना है। फर्स्ट सेंटेंस निकालने के लिए यदि आपने फर्स्ट सेंटेंस निकाल लिया तो समझिए आधा काम आपका हो गया। लेकिन फर्स्ट सेंटेंस आप कैसे निकालेंगे? अब देखिए, फर्स्ट सेंटेंस निकालने के लिए ऐसे सभी सेंटेंसेस जो फर्स्ट सेंटेंस नहीं हो सकते उनको आपको अलग करना है। जब वो अलग हो जाएंगे तो फर्स्ट सेंटेंस अपने आप आपके सामने आ जाएगा, और यदि फर्स्ट सेंटेंस आपके सामने आ गया तो उससे फिर लिंक करते हुए आप बाकी के सेंटेंसेस को फिगर आउट कर सकते हैं। तो ये है बेस्ट टेक्निक। अब देखिए, फर्स्ट सेंटेंस आप कैसे निकालेंगे। देखिए, यहां पर लिखा है फर्स्ट। देखिए, कोई भी ऐसा सेंटेंस जिसमें फर्स्ट, सेकंड या थर्ड लिखा हो वो फर्स्ट सेंटेंस नहीं हो सकता, क्योंकि ये ये एक सीरीज को इंडिकेट कर रहे हैं।
ठीक है, अब इस सीरीज का रेफरेंस पहले आया होगा, एकदम से डायरेक्ट आप फर्स्ट नहीं बोल सकते, इसका रेफरेंस पहले आया होगा कि ये फर्स्ट किस सीरीज को इंडिकेट कर रहा है। ठीक है, कोई भी ऐसा सेंटेंस जिसमें प्रोनाउन है, किसी भी तरीके का कोई भी प्रोनाउन है, जैसे ही है, शी है, इट है, दीज है, दोज है, वो सेंटेंस फर्स्ट सेंटेंस नहीं हो सकते। या कोई भी कनेक्टिंग वर्ड है तो वहाँ से कोई भी पैराग्राफ स्टार्ट आपका नहीं हो सकता। देखिए फर्स्ट सेंट, इसमें फर्स्ट लिखा है तो ये सेंटेंस फर्स्ट नहीं हो सकता। इसमें देखिए ये वाला वर्ड देखिए, these, these factors, यानी ये क्या है, प्रोनाउन है, यानी ये सेंटेंस फर्स्ट नहीं हो सकता। अब यहाँ पर देखिए taking both nominal and real GDP into account, ये बोथ कहाँ से आ गया, मतलब यहाँ पर हम बोल रहे हैं कि nominal and real GDP into account, तो ये बोथ एक्चुअली ये फर्स्ट नहीं हो सकता क्योंकि इसका रेफरेंस कहीं ना कहीं पहले आया होगा। अब यहाँ पर देखिए ये एक सीरीज का पार्ट है, यहाँ पर लिखा है सेकंड, यहाँ पर लिखा है फर्स्ट, यानी फर्स्ट के बाद ये सेकंड आएगा, ये किसी सीरीज की इसमें बात हो रही है। और यहाँ पर देखिए it is possible that two contrary factors, ये टू भी किसी ना किसी नाउन को रिप्लेस कर रहा है। टू कॉन्ट्रेरी फैक्टर्स मतलब कौन से फैक्टर्स, वो फैक्टर्स का मेंशन पहले आएगा उसके बाद ये आएगा। यानी यदि कंक्लूड किया जाए तो ये सेंटेंस फर्स्ट होना चाहिए। ठीक है, अब देखिए इसको पढ़िए थोड़ा सा। Former chief economic adviser Arvind Subramanian has argued that the figures of GDP growth are exaggerated. यदि थोड़ी सी आपकी रीडिंग हैबिट अच्छी है तो इस सेंटेंस का मीनिंग ये है कि सुब्रमण्यम साहब जो हैं वो कह रहे हैं कि जीडीपी की जो फिगर्स हैं, जीडीपी से रिलेटेड जो डेटा है, जीडीपी ग्रोथ से रिलेटेड, वो एग्जेजरेटेड है, मतलब उसको बढ़ा चढ़ाकर हम बता रहे हैं। तो यहाँ से डेफिनेटली एक पैराग्राफ स्टार्ट हो सकता है। क्यों हो सकता है? क्योंकि ये एक टाइटल सेंटेंस की तरह लग रहा है, ना कि एक कनेक्टिंग सेंटेंस की तरह या, या एक्सटेंशन की तरह। ठीक है, तो सपोज मैं इसको फर्स्ट सेंटेंस यदि मानता हूँ तो ये हो गया आपका ई। ठीक है, अब देखिए इससे अब, अब आपका आधा काम हो गया, अब यहाँ से आपको लिंक लेना है। अब इस सेंटेंस को ध्यान से देखिए, taking both nominal and real GDP into account both Subramanian. देखिए इस वाले सेंटेंस में ई में सुब्रमण्यम आया है, ठीक है, ई वाले सेंटेंस में सुब्रमण्यम आया है और इसमें भी सुब्रमण्यम का एक लिंक मिल रहा है। यहाँ भी आपने सुब्रमण्यम के बारे में बात की है। तो यहाँ पर आप देखिए कि taking both nominal and real GDP into account, both Subramanian and the government could be right in their own respective ways. मतलब सुब्रमण्यम साहब ये कह रहे हैं कि जीडीपी के जो ग्रोथ रेट है वो एग्जेजरेटेड है, वो बड़ा चढ़ाकर दिखाया गया है, तो उनका ये ओपिनियन सही हो सकता है। तो पहले वो ओपिनियन देंगे, फिर हम बोलेंगे कि उनका ये ओपिनियन सही हो सकता है। यानी यहाँ से एक डेफिनेटली ई और सी का एक लॉजिकल, जिसको हम बोलते हैं मैंडेटरी पेयर, डेफिनेटली एक बन रहा है, क्योंकि पहले उन्होंने कुछ बोला, एक स्टेटमेंट दिया, उसके बाद हम वहाँ पर बोल रहे हैं कि उनका स्टेटमेंट सही हो सकता है।
तो डेफिनेटली ये लॉजिकली कनेक्टेड है, ई और सी जो है ये लॉजिकली कनेक्टेड है, ठीक है। अब देखिए, अब इसके बाद देखिए, देखिए यहाँ पर हमने क्या बोला है, taking both nominal and real GDP. यहाँ पर दो तरीके के जीडीपी की बात हुई है, nominal GDP plus real GDP, दो जीडीपी की बात हो रही है, ठीक है। अब इसको देखिए, इसका लिंक यहाँ पर दिया है, ये देखिए, it is possible that to, ये जो टू वर्ड आ रहा है ये किसको रिप्लेस कर रहा है, ये टू इसी के लिए आ रहा है, नॉमिनल एंड रियल जीडीपी, ठीक है। पहले नॉमिनल एंड रियल जीडीपी हम बोलेंगे, उसके बाद बोलेंगे टू कॉन्ट्रेरी फैक्टर्स, जो कि मैंने आपको बताया था कि टू कॉन्ट्रेरी फैक्टर जो है ये किसी ना किसी नाउन के लिए यहाँ पर आ रहा है, ठीक है। तो ई हम फर्स्ट सेंटेंस ले रहे हैं, देन सी हम ले रहे हैं, देन, देन क्या आएगा इसके बाद, इसके बाद हम ले सकते हैं एफ, ठीक है। अब इसके बाद आपकी यहाँ से सीरीज स्टार्ट हो जाएगी। देखिए ये सेंटेंस तो हम ले ही चुके हैं, ई सी एफ, यहाँ से आप देखिए ई आप ले चुके हैं, ठीक है, सी ले चुके हैं और एफ ले चुके हैं। अब इसके बाद सीरीज स्टार्ट हो जाएगी, तो सेकंड वाला सेंटेंस फर्स्ट नहीं आ सकता, पहले फर्स्ट वाला सेंटेंस, इसमें जो फर्स्ट लिखा है पहले हम किसी एक, किसी के स्टेटमेंट को फर्स्ट बोलेंगे, उसके बाद हम सेकंड बोलेंगे। तो यहाँ पर भी एक कॉमन लॉजिक है, यानी पहले ए आएगा और फिर डी आएगा, ठीक है, पहले ए आएगा और फिर आपका डी आ जाएगा। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ ए एंड डी, ठीक है। अब बी में देखिए, the net result of these factors, ये जो जितने सारे फैक्टर्स बताए हैं उसके बारे में तो हम एंड में ही बोलेंगे, पहले हम फैक्टर्स के बारे में बोलेंगे, उसके बाद हम बोलेंगे दीज फैक्टर्स, ठीक है। तो बी जो है ये सेंटेंस के एंड में आ जाएगा यहाँ पर। ये देखिए, हालाँकि ये चूँकि ये वीडियो क्लास है मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ, लेकिन इस पूरे parajumble को सॉल्व करने में मैक्सिमम टेन सेकंड का टाइम लगेगा, मैक्सिमम मैं बता रहा हूँ आपको। और यदि इसकी एक एक लाइन आप पढ़ेंगे, उसका अर्थ निकालेंगे, तो वो वैसे नहीं करना है, वो गलत तरीका है। ये मैंने जो लॉजिकल रीजनिंग का ये तरीका बताया है, ये है तरीका सही। ऐसे बैंकिंग के क्वेश्चंस को आपको सॉल्व करना है, ठीक है। तो आपका जो सही सीक्वेंस बना वो बना E C F A D B. अब इसके बेस पे क्वेश्चंस जो हैं ये आप कर सकते हैं। फर्स्ट सेंटेंस कौन सा है रीअरेंजमेंट, रीअरेंजमेंट के बाद, तो फर्स्ट सेंटेंस है आपका ई, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट हो जाएगा। ये वाला जो है first answer, question number one का आंसर हो जाएगा वन। अब देखिए लास्ट सेंटेंस कौन सा है, लास्ट सेंटेंस है आपका बी, तो आपका आंसर हो जाएगा फिफ्थ।
फोर्थ सेंटेंस कौन सा है? फोर्थ सेंटेंस यहाँ पर आप सीक्वेंस देख लीजिए, ई सी एफ ए, ए है आपका फोर्थ सेंटेंस, तो ये होगा, ये हो जाएगा आपका, इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा फोर्थ। अब देखिए ये थोड़ा सा नया पैटर्न है कि कंसेक्यूटिव पेयर, सेंटेंसेस का कंसेक्यूटिव पेयर कौन सा बन रहा है ये आपसे पूछा जाता है, इस समय पूछा जा रहा है। तो इसमें आप यदि देखें यहाँ पर sequence E C F A D B, ठीक है, तो यहाँ से आप देख लीजिए E C F A D B, F A बन रहा है इसमें, ठीक है, बाकी पेयर नहीं बन रहा है, एक एफ ए का एक पेयर बन रहा है इसमें, तो इसमें आंसर हो जाएगा आपका फिफ्थ। और second last sentence, second last मतलब पांचवा सेंटेंस कौन सा है, तो E C F A D B, यानी डी जो है ये सेकंड लास्ट सेंटेंस है, यानी इसका आंसर हो जाएगा आपका फर्स्ट। तो इस तरीके से क्लैरिटी के साथ बैंकिंग के क्वेश्चंस को किया जाता है। और बैंकिंग एग्जाम में यदि आप एक प्रोफेशनल गाइडेंस लेना चाहते हैं तो उसके लिए मेरी आप पेड क्लासेस भी आप ज्वाइन कर, कर सकते हैं। इसमें आपको टॉप क्लास सुपीरियर गाइडेंस मिलेगा सभी सेक्शंस का, चाहे प्री हो, चाहे मेंस हो, डिस्क्रिप्टिव हो, जीडीपीआई हो। और बैंकिंग के कोर्सेज अभी चल रहे हैं sbi PO और clerk के लिए। इसमें अभी एक ऑफर चल रहा है थर्टी फर्स्ट जैन तक। थर्टी फर्स्ट जैन से पहले यदि आप बैंक po का कोर्स एक साल के लिए ज्वाइन करते हैं तो उसमें एक साल के लिए बैंक clerk का पूरा कोर्स आपको टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जाएगा। तो इसके लिए आप एग्जामिनी डॉट इन, ये हमारी ऑफिशियल वेबसाइट है, इस पर आप साइन अप करें और यहाँ से आप बैंक po का कोर्स आप ज्वाइन कर सकते हैं और उसमें बैंक clerk का कोर्स मैं आपको असाइन करके दूंगा। तो ये थर्टी फर्स्ट जैन तक आप इस ऑफर को आप ले सकते हैं, इसको अवेल कर सकते हैं, ठीक है। तो कैसा लगा आपको ये एक्सप्लेनेशन? यदि अच्छा लगा तो इसको लाइक आप जरूर करें, शेयर करें, कमेंट करके मुझे बताएं कि मेरा एक्सप्लेनेशन आपको कैसा लगा और किस तरीके से ये टेक्निक्स आपको हेल्प कर सकती हैं। तो कमेंट बॉक्स में प्लीज़ ज़रूर लिखें और शेयर जरूर करें इस वीडियो क्लास को। तो इस वीडियो क्लास में इतना ही, अब मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो क्लास में। Thank you.